जय हिंद दोस्तों, जिस प्रकार से जनता कर्फ्यू का आज जो है पालन किया गया है, तो शासन द्वारा एक और जो है कदम उठाया गया है जो कि आप ही के हित में है, जो कि राज्यों को, शहरों को, ठीक है, lockdown कर दिया गया है। और यहाँ पर आप लोगों को इस वीडियो में मैं आप लोगों को lockdown से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा कि lockdown जब होता है किसी शहर में तो एक जो सामान्य व्यक्ति है, जो आम आदमी है, उसके क्या कुछ नियम है, ठीक है, उसको क्या कुछ रूल जो रेगुलेशन है उसको क्या क्या फॉलो करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि एक प्रत्येक आदमी को पता होना चाहिए, एक आम आदमी को पता होना चाहिए कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। Lockdown एक्चुअली होता क्या है, और इसमें थोड़ा सा मैं जिक्र करूंगा धारा 144 की। कई शहरों में जो है धारा 144 भी लगी है और कुछ शहरों में जो है पूरे शहर को ही lockdown कर लिया गया है। सबसे पहले बात करेंगे lockdown होता क्या है। Lockdown का मतलब होता है कि शहरों को बंद करना, अर्थात जितने भी शहर से जितने भी सीमाएँ जुड़ी है अन्य शहर की, ठीक है, उन लोगों को जो है मतलब जो शहर की सीमा है उनको lockdown कर दिया जाता है। मतलब एक शहर से दूसरे शहर की जो कॉन्टेक्टिविटी है उसको बंद कर दिया जाएगा। जो भी दुकानें हैं, जैसे कि आप लोगों की बॉर्डर हो गए, बस हो गए, ट्रेन हो गए, ऑफिस हो गए, इनको पूरी रूप से जो है वहाँ पर बंद कर दिया जाता है, जिससे जो है जहाँ पर जनता या भीड़ जो है इकट्ठी न हो। ये होता है lockdown. अब lockdown में जो है कुछ कुछ चीज़ें ऐसी है जो कि दैनिक जीवन की जो भी चीज़ है, जैसे कि दवा हो गई, बैंक हो गया, अस्पताल हो गए, राशन पानी वगैरह जो है इनका जो स्टोर है या फिर इनकी दुकानें जो है ये खुली रहती है, क्योंकि इनके बिना जो है दैनिक जीवन जो है नहीं चल पाता है। तो सरकार द्वारा जो lockdown किया गया है, प्रत्येक कुछ ऐसे ही जो है शहर बचे हुए हैं जिनको lockdown नहीं किया गया, जहाँ पर अधिकतर Coronavirus का जो संदिग्ध है वहाँ पर इनको जो है lockdown कर दिया गया। और ये बहुत अच्छा भी जो है एक उपाय है, या फिर इसको जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है लिया जा सकता है, क्योंकि एक ऐसा ही तरीका है जो Coronavirus से जो है हमारे को बचा सकता है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें धारा 144 की, तो धारा 144 का मतलब है कि यहाँ 5 से ज़्यादा व्यक्ति जो है इकट्ठा नहीं हो सकते, और इसका मतलब यही है कि जो Coronavirus को रोका जा सकता है वो भीड़ को कम करके ही रोका जा सकता है। तो lockdown में आप लोगों को ध्यान विशेष रखना है कि अगर ज़्यादा ही ज़रूरी हो तभी घर के बाहर निकले, अन्यथा घर के बाहर ना निकले। अगर आप बेफुजिल में जो है घर के बाहर निकलते हैं तो पुलिस आप पर कार्रवाई करेगी। अगर आप पुलिस आपको पकड़ती है तो आप अगर उनको बताएंगे कि मुझे क्यों मैं बाहर आया हूँ, ठीक है, उसका अगर आप मेन कारण बताएंगे तो आपको पुलिस कुछ नहीं करेगी। लेकिन अगर आप बिना वजह घूमते हो तो आपको परेशानी होगी। तो ये चीज़ें आप लोगों को याद रखना है, बिना वजह घर के बाहर नहीं जाना है। यही जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से देना था। वीडियो को शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसके बारे में ज़्यादा से जानकारी पता चल सके। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।